Class six, ये आपकी जो एक्सरसाइज है थर्टीन पॉइंट टू, इसका फिफ्थ क्वेश्चन है। Find the perimeter of a rectangle whose length is rectangular field है, उसकी लेंथ दी हुई है आपको twenty two metre and area दिया वन सेवेंटी सिक्स मीटर्स के। सबसे पहले एरिया लिखना है और लेंथ लिखनी है। इसमें आपने क्या करना है, जो एरिया और लेंथ लिखने के बाद आपने ब्रेथ निकाल ली है, ये आपका आपने ब्रेथ निकाल ली है। Breadth is equal to area divided by length. तो ये कितनी दी हुई है आपको, वन सेवेंटी सिक्स दी हुई है मीटर स्क्वायर एरिया। तो आपने ये देखो वन सेवेंटी सिक्स से ट्वेंटी टू को डिवाइड करना है तो आ जाएगा एट मीटर। उसके बाद पैरामीटर का फार्मूला करके two into length into length plus breadth, two into length किया है ट्वेंटी टू और ब्रेथ किया है eight metre, two into thirty metre आ जाएगा। और सिक्सटीन दोनों को मल्टीप्लाई करके थर्टी को टू से सिक्सटी आ जाएगा। Question number six, the cost of flooring a room at the rate of कितनी रुपीज़ है, nine point thirty two पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से is rupees one thousand eight hundred sixty four दिया हुआ है। If the length of the room is twenty five metre है तो फाइंड इट्स ब्रेंथ, उसकी ब्रेथ फाइंड आउट। सबसे पहले एरिया ऑफ फ्लोर उन्होंने आपको रुपीज़ में दिया हुआ है, रुपीज़ को देखो एटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर जो दिया हुआ उसको आपने नाइन थर्टी टू के साथ, क्योंकि इसको जब नाइन पॉइंट थ्री टू दिया ना, इसको जब हम नाइन थर्टी टू लिखेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर हंड्रेड के साथ, क्योंकि इसका पॉइंट मिटाने के लिए इन दोनों को डिवाइड करके आया हमारे पास टू हंड्रेड स्क्वायर मीटर। उसके बाद लेंथ हमारे पास दी हुई है ट्वेंटी फाइव मीटर, ब्रेथ हमें निकालना है, area divided by length, area अभी आया हमारा टू हंड्रेड मीटर स्क्वायर मीटर है ये, सॉरी ऊपर मीटर स्क्वायर भी है ये, ट्वेंटी फाइव के साथ मीटर होगा वो कट हो जाएगा, मैंने लिखा नहीं है इधर, मीटर स्क्वायर आएगा, ट्वेंटी फाइव के साथ भी मीटर है वो कट होके एट मीटर बच जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है eight, one side of a square garden is sixty metre दी हुई है, find the cost of the levelling, levelling उसको लेवल करने के लिए कॉस्ट दी हुई है, it at the rate of rupees six point fifty पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से। साइड कितनी दी है, सिक्सटी मीटर दी हुई है। एरिया ऑफ स्क्वायर गार्डन का साइड इंटू साइड निकालो, तो साइड मतलब sixty metre into sixty metre, three six zero zero, three thirty six hundred metre square आ जाएगा। Cost of levelling one metre square की कितनी दी हुई है, rupees six point fifty पर स्क्वायर मीटर के हिसाब से दी हुई है। अब cost of levelling three sixty zero मतलब छत्तीस सौ को निकालना है तो उसको मल्टीप्लाई कर दो सिक्स पॉइंट फिफ्टी के साथ। अब इसको भी सिक्स पॉइंट दिया हुआ है, इसको हटाने के लिए हंड्रेड से डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई थ्री सिक्स जीरो जीरो। अब इसको थ्री सिक्स थर्टी सिक्स के दो जीरो और हंड्रेड के दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे।